नमस्कार, आप देख रहे हैं The Lallantop. मेरा नाम दीपेंद्र है और अभी आप ये जो तस्वीर आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये Iran के राष्ट्रपति Ebrahim Raisi की तस्वीर है। ये हेलीकॉप्टर में ली गई तस्वीर है। ये अजरबैजान गए हुए थे, वहाँ से तस्वीर ली गई है। कल एक खबर आई थी कि दोपहर तीन बजे, भारत के समय अनुसार दोपहर तीन बजे एक Helicopter Crash हुआ है जिसमें Ebrahim Raisi सवार थे और उनके हेलीकॉप्टर के साथ यह हादसा हुआ। फिर उसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन चला और रेस्क्यू ऑपरेशन को लगभग 18 घंटे बीत चुके हैं और अभी स्टेट मीडिया की तरफ से ये आशंका जताई जा रही है कि वो मलबा जो अभी मिला है, रेस्क्यू टीम ने जो मलबा ढूंढा है, उसमें किसी भी, किसी के भी बचने की उम्मीद नहीं है। तो ये एक बड़ी खबर आई है। इसके लिए हम ज़्यादा जानकारी हम लेंगे। हमारे साथी अभिषेक सोनू हैं जो दुनियादारी भी लिखते हैं, दुनियादारी के संपादक हैं, उनसे हम जानेंगे इस खबर को लेकर अभी क्या अपडेट है। जी, क्या अपडेट है अभिषेक?
ये जो कल ये ये जो तस्वीर है Helicopter की, ये स्टेट टीवी का दावा है कि जो आखिरी बार Ebrahim Raisi देखे गए, उनके साथ विदेश मंत्री अब्दुल्ला हियान और कुछ और लीडर्स थे, उनके साथ ये देखे गए थे।
मैं इस तरफ आ जाता हूँ। जी
ये लौट रहे थे अजरबैजान से Tabriz. Tabriz जो है ईस्ट अजरबैजान की राजधानी है। ईस्ट अजरबैजान Iran का एक प्रोविंस है, उसकी राजधानी ये जा रहे थे। तीन हेलीकॉप्टर कुल थे, काफिला था, उसमें से दो सेफ लैंडिंग हुई, दो की, और एक खो गया। और ये पता नहीं कैसे खो गया और वो उन दोनों हेलीकॉप्टर्स को खबर तक नहीं हुई। जब ये खोया एक बजे, उसके तीन घंटे बाद सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ। ऐसा दावा है उनकी स्टेट मीडिया का कि जो हेलीकॉप्टर है ये क्रैश के बाद इन्होंने संपर्क किया, इसलिए ये उम्मीद थी कि ये जब अगर सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जाएगा तो ये लोग मिल जाएंगे समय रहते। और सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत ही ख़तरनाक था। पूरी दुनिया ने उनके लिए प्रार्थना की। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पोस्ट देख सकते हैं आप, उन्होंने एक्स पे लिखा कि हम Iran के लोगों के साथ खड़े हैं इस चिंता की घड़ी में। जो सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन था वो बहुत ख़तरनाक था क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर माइनस से नीचे जा रहा था और फॉग था, इसी वजह से कहते हैं कि वो हेलीकॉप्टर जो है क्रैश का शिकार हुआ। और जो अभी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, स्टेट टीवी का दावा है कि मलबा मिल चुका है लेकिन वहाँ पे किसी सर्वाइवर की निशानी नहीं मिली है। इसीलिए बहुत सारी मीडिया रपटों में आपको दिखेगा कि रॉयटर्स ने जैसे चलाया कि फियर्ड डेड।
जी, एक तो थ्योरी ये चल रही है कि मौसम ख़राब था जैसे आपने बताया, और मैं कुछ और थ्योरीज भी मैं सोशल मीडिया पर देख रहा हूँ कि इसराइल को लेके भी एक थ्योरी चल रही है। एक थ्योरी जो अभी वर्तमान में सुप्रीम लीडर हैं खामेनेई, उनके बेटे को लेकर भी चल रही है। तो क्या है ये थ्योरीज जो चल रही हैं अभी कॉन्स्पिरेसी की?
इजराइल वाली थ्योरी को समझने के लिए आपको मैप देखना होगा। हम मैप की तरफ चल रहे हैं। ये ये जो मैप है आप देखेंगे यहाँ पे ये वेस्ट एशिया है, इंडिया यहाँ पे है और वेस्ट की तरफ जाएंगे तो वेस्ट एशिया, ईरान यहाँ पे है, अफगान पाकिस्तान अफगानिस्तान के बाद। ईरान के जो नॉर्थ वेस्ट में है अजरबैजान और यहाँ पे है आर्मेनिया। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो अजरबैजान है ये है सिया बहुल, मुस्लिम बहुल ये आबादी है यहाँ की, सेकुलर देश है, लेकिन यहाँ पे सिया साठ परसेंट है। और अजरबैजान को जो सपोर्ट करता है वो है इजराइल। और इसका जो पड़ोसी है आर्मेनिया, इनके साथ बहुत पुरानी दोस्ती दुश्मनी चल रही है अजरबैजान की। आर्मेनिया में ईसाई बहुल है और ईरान आर्मेनिया को सपोर्ट करता है। और कई बार इन्होंने ईरान ने आरोप लगाए हैं कि इजराइल के स्पाई एजेंट्स को, खुफिया एजेंट्स को अजरबैजान सह देता है और इस आरोप के आधार पर डिप्लोमेट्स को निकालना, एजेंट्स को निकालना, ये चलता रहता है। आप एक गूगल सर्च करेंगे आपको बहुत सारी रिपोर्ट ऐसी मिल जाएंगी।
आ, तो इसराइल को लेके भी देखें तो ईरान और इसराइल की हाल ही में काफ़ी तनातनी भी हुई थी। तो एक थ्योरी ये भी चल रही है कि इसराइल ने इसराइल का इसमें हाथ हो सकता है, सोशल मीडिया पर लोग ऐसा कुछ दावा कर रहे हैं, इनमें कितनी सच्चाई है?
ये इजराइल जो है हमेशा उसकी पॉलिसी रही एम्बिगुइटी की, वो ना कभी मानता है ना इनकार करता है और ना स्वीकार करेगा। इनकी न्यूक्लियर पॉलिसी भी वही है। कहते हैं कि इजराइल के पास यहाँ पर इजराइल है और अभी ये गाज़ा में लड़ाई लड़ रहे हैं और जो गाज़ा में हमास है उसका सपोर्ट करता है ईरान। और ईरान ने एक एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस बनाया है, इसमें अलग अलग गुट हैं, यमन में हैं, इराक में, सीरिया में, लेबनान में हिजबुल्लाह है। ये सब मिलके इजराइल पर हमला करने की या इसको परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं। इजराइल ये सब ईरान के प्रॉक्सी गुट हैं और ईरान कभी सामने से सीधे नहीं आता। पहली बार उसने तेरह अप्रैल को इजराइल पर अटैक किया और वो सिर्फ ये दिखाने के लिए था कि हम आप तक पहुंचने में सक्षम हैं, क्योंकि ये जो दूरी आप देखेंगे इराक, फिर जॉर्डन, फिर इजराइल, यानी आपको इतना क्रॉस करना होगा और इसके लिए करीब 2000 किलोमीटर दूरी है। और ईरान के पास माना नहीं जाता था कि इतने ख़तरनाक हथियार होंगे जो यहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो जब वो पहुँचे तेरह अप्रैल को तो उसको लेकर सनसनी फैली।
जी।
तो इसीलिए फिर ईरान इजराइल ने जवाबी अटैक किया और उसको कभी माना नहीं कि एक न्यूक्लियर साइट के पास में इस्फहान शहर है, वहाँ पे उन्होंने ड्रोन से हमला किया और न इजराइल ने माना न ईरान ने माना, इसलिए वहाँ पे मामला रफा दफा हो गया। ऐसा ही हुआ था, आपको अगर याद हो जनवरी में जब Iran ने पाकिस्तान की सीमा में घुसकर हमला किया था।
जी।
उसके बाद पाकिस्तान ने रिटेलिएशन किया इन पे और फिर इन दोनों में बात हुआ कि ठीक है, हम इसको ख़त्म करते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद Ebrahim Raisi पाकिस्तान के दौरे पे भी गए थे।
Ebrahim Raisi की ही बात करें, जैसे भारत में अगर हम देखें तो राष्ट्रपति एक सर्वोच्च नेता होता है, सर्वोच्च नेता नहीं, सर्वोच्च हेड ऑफ स्टेट होता है।
हेड ऑफ the state होता है।
और यहीं Iran में देखें तो Iran में राष्ट्रपति सेकंड नंबर पर आता है। उनके यहाँ पर सुप्रीम लीडर जो खामेनेई हैं वो सुप्रीम लीडर। तो इनका राष्ट्रपति का रोल इसमें कितना रहता है Iran में?
ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स है। कभी कभी कहते हैं, बहुत सारे एक्सपर्ट्स कहते हैं कि Iran का जो सिस्टम है वो अमेरिका की तरह है कि वहाँ भी आप डायरेक्ट इलेक्शन हो रहे हैं, यहाँ भी डायरेक्ट इलेक्शन राष्ट्रपति के हो रहे हैं। लेकिन Iran में, अमेरिका में जो अलग चीज़ है वो ये कि president head of the government भी होता है और हेड ऑफ द स्टेट भी। आर्म फोर्सेस उसके अंडर में आती है, प्रेसिडेंट के अंडर में। लेकिन Iran में जो है प्रेसिडेंट को आप एक कठपुतली प्रधानमंत्री की तरह देख सकते हैं। जो असली पावर है वो सुप्रीम लीडर के पास है। प्रेसिडेंट बदलते रहते हैं हर चार साल पे और उनका दो लगातार टर्म हो सकता है, आठ साल वो लगातार रह सकते हैं, लेकिन उसके अलावा उनको जाना होता है। जो सुप्रीम लीडर हैं आज तक दो हुए। पहले थे आयतुल्लाह रूहुल्लाह खोमैनी, जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ Iran के फाउंडर थे और वो पहले सुप्रीम लीडर भी थे। दूसरे हुए, उनकी मौत हुई 89 में। उसके बाद से अगले जो सुप्रीम लीडर हैं Ali Khamenei अभी तक हैं। उनकी उम्र पचासी हो चुकी है और जब तक नया अगर वो चुनने का अगर उनका मन हो, जब तक वो नहीं चुनते तब तक वो बने रहेंगे पद पे, या फिर उनकी डेथ हो जाए या फिर वो नया लीडर चुन लें। तो ये ऐसा चलता है। और सुप्रीम लीडर जो है उसके पास मतलब समझिए कि सर्वोच्च शक्ति, I am the god, divine power type.
हम्म।
उसके पास सेना है, फॉरेन पॉलिसी है। प्रेसिडेंट को कोई फैसला लेना है तो उसको अप्रूवल लेना होगा सुप्रीम लीडर का। तो Ebrahim Raisi का जो एक्सीडेंट है या क्रैश है या फिर मौत की जो आशंका है, इसमें ये झगड़ा नहीं है कि Raisi कितने बड़े लीडर थे। झगड़ा ये है कि वो अगले सक्सेसर माने जा रहे थे सुप्रीम लीडर के।
खामेनेई के।
खामेनाई पचासी साल के हैं और आपको Raisi होंगे साठ तिरसठ साठ बासठ के आसपास। और ये चीफ जस्टिस रह चुके हैं 2021 में, ये चीफ जस्टिस थे, तब इनको राष्ट्रपति चुना गया था। और उस चुनाव में जो चुनाव होता है राष्ट्रपति का, उसमें कैंडिडेट्स खड़े होते हैं, बहुत सारे नॉमिनेशन होते हैं, लेकिन कैंडिडेट्स कौन लड़ेगा ये डिसाइड करती है गार्डियन काउंसिल। गार्डियन काउंसिल बारह मेंबर्स की एक कमेटी होती है, उसको उसमें से छः मेंबर जो होते हैं वो सुप्रीम लीडर अपॉइंट करते हैं और छः लीडर जुडिशियरी अपॉइंट करती है। वो देखते हैं कि मुस्लिम लॉ के अनुसार है या नहीं, और उसको पार्लियामेंट का अप्रूवल मिलता है। तो बारह लोग जो होते हैं और जो चीफ जस्टिस भी होते हैं उसको भी सुप्रीम लीडर अपॉइंट कर रहा है, तो बारहों लोग सुप्रीम लीडर के वरदहस्त के तले माने जाते हैं। इसीलिए जो भी अगला <clears throat> सुप्रीम लीडर होगा या फिर जो भी बड़े फैसले होंगे गार्डियन काउंसिल के द्वारा, वो माने जाते हैं कि सुप्रीम लीडर के फैसले हैं।
जी, एक सुप्रीम लीडर को लेके जैसे आप बता रहे हैं कि जो Raisi हैं वो दावेदार माने जा रहे थे, लेकिन एक दावेदार और माने जा रहे थे जो खामेनेई के बेटे हैं, उनको लेके भी एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चल रही है सोशल मीडिया पर, वो क्या है?
हम्म। हाँ, उनके बेटे का जो नाम है, आपको मैं तस्वीर दिखाता हूँ, ये इनका नाम है मुज्तबा खामेनेई। ये अली खान, हाँ, दूसरे सबसे बड़े बेटे हैं।
ये उनके दूसरे बेटे हैं। जी।
तो इनके बारे में जो चर्चा चल रही है पंद्रह सालों से चल रही है कि ये अगले सुप्रीम लीडर हो सकते हैं। और जब 2009 में चर्चा चली थी तब इनके खिलाफ नारे लगे थे कि मुज्तबा तुम मर जाओगे लेकिन लीडर नहीं बनोगे।
अच्छा।
तो उस वक्त उसको, उस प्लान को साइडलाइन कर दिया गया था। लेकिन बाद में खामेनेई की तबीयत थोड़ी नासाज रहती है।
हम्म हम्म।
उनका 2014 में कैंसर का ऑपरेशन हुआ था और कई बार अफवाहें उड़ चुकी हैं कि वो बहुत ही बीमार हैं, मीटिंग्स कैंसिल कर दी हैं, वो मिल नहीं रहे हैं, तो वो हॉस्पिटल में है, इस तरह की अफवाहें चलती हैं। और पचासी की उम्र हो चुकी है, आप एक लिमिट होती है कि आप कब तक उस पद पे और जहाँ इतनी बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं कब तक निर्वाह कर सकते हैं। तो मुज्तबा खामेनेई का जो कहा जाता है कि राष्ट्र सुप्रीम लीडर बनने के लिए एक चीज़ ज़रूरी है कि आपका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो अभी वाले सुप्रीम लीडर हैं Ali Khamenei, वो 81 से 89 तक प्रेसिडेंट थे ईरान के। उसके बाद <clears throat> वो सुप्रीम लीडर बने। और जब जो पहले सुप्रीम लीडर थे रुहुल्ला खोमैनी, आयतुल्लाह रुहुल्ला खोमैनी, उनके बेटे को तब नहीं बनाया गया था। उनके एक बेटे की मौत 95 में संदेहास्पद परिस्थितियों में हो गई और कहा जाता है, अफवाहें उड़ती हैं कि उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें थी, उस वक्त के सुप्रीम लीडर, राष्ट्रपति, ये सब उसके पीछे थे।
अच्छा,
ये एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है।
ये भी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। जी।
तो इसीलिए खामेनेई जो चाहते हैं, ये आपको बहुत सारे जो ईरान पे नज़र रखती हैं वेबसाइट्स, उन पे आपको मिल जाएगा कि खामेनेई चाहते हैं दो चीज़ें हों, एक तो उनकी लेगेसी बरकरार रहे और दूसरी ये कि उनके परिवार को, उनके बाद उनका परिवार सुरक्षित रहे। क्योंकि आप ईरान में देखेंगे एक चीज़ कि जब आदमी पावर में होता है तब सब कुछ होता है, जैसे ही वो पावर से गायब होता है उसको गायब ही कर दिया जाता है। जैसे आपको एक एग्जांपल मिलेगा 2021 के चुनाव का, उस वक्त करीब राष्ट्रपति चुनाव का 500 से ज़्यादा कैंडिडेट्स ने नॉमिनेशन भरा था और गार्डियन काउंसिल ने उसमें सात कैंडिडेट्स को चुना और जिन नामों को हटाया उसमें पूर्व राष्ट्रपति महमूद अहमदी निजाद भी थे, तो उनका नाम भी हटा दिया था। तो अहमदी निजाद को जब आप साइडलाइन कर सकते हैं, उनको कहा जाता है कि one of the best Iranian presidents ever have, bravest, इस तरह से उनको गिना जाता है। तो इस तरह से अगर उनको हटाया जा सकता है तो सुप्रीम लीडर क्या चाहते हैं वो इससे स्पष्ट होता है।
जी।
लेकिन ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कॉन्स्पिरेसी ही है, इसको लेके हम पुष्टि नहीं कर सकते।
जी, इस पर फिर कभी चर्चा करेंगे। मैं वापस क्रैश पर लौटना चाहूँगा क्योंकि जो क्रैश Helicopter की तस्वीरें आई उसमें उनके साथ फॉरेन मिनिस्टर भी नज़र आ रहे, तो कौन-कौन लोग थे इसमें जो Helicopter में सवार थे?
आ, कुछ कुल नौ लोग बताए जा रहे हैं, उसमें पायलट और बाकी सुरक्षाकर्मी थे। और जो चार नाम इम्पोर्टेंट हैं, राष्ट्रपति Ebrahim Raisi, उसके बाद आपको फॉरेन मिनिस्टर थे ईरान के हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान, ईस्ट अजरबैजान जो ईरान का प्रोविंस है वहाँ के गवर्नर थे मलक रहमती, और फिर थे उसमें चौथा जो बड़ा नाम बताया जा रहा है वो ईरान के सुप्रीम लीडर के रिप्रेजेंटेटिव ईस्ट अजरबैजान के अयातुल्लाह मोहम्मद अली अले हासेम। तो ये लोग गए थे अजरबैजान एक बांध का उद्घाटन करने। आपने अगर वो तस्वीर देखी हो, ये हैं अजरबैजान के राष्ट्रपति इब्राहिम आलियेव और ये हैं ईरान के राष्ट्रपति Ebrahim Raisi.
Ebrahim Raisi,
इन दोनों में नहीं पटती, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए आपको डिप्लोमेसी में बहुत सारी चीज़ें दिखानी होती हैं, क्लेम करने होते हैं, तो वो वो एक निशानी है ये।
कड़वा घूंट पीना पड़ता है। जी, तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। फिलहाल अपडेट यही है कि जो रेस्क्यू ऑपरेशन है उसका मलबा मिल चुका है, लेकिन अभी फ़िलहाल स्टेट मीडिया कुछ भी कहने से कतरा रहा है। कई खबरें ये दावा कर रही हैं, मतलब आशंका जताई जा रही है कि इसमें Ebrahim Raisi जो प्रेसिडेंट हैं ईरान के, उनकी मौत हो गई है, लेकिन अभी तक स्टेट मीडिया की तरफ से ऐसी कोई पुष्टि नहीं की गई है। इस पर जो भी खबर आएगी, जो भी अपडेट आएगी, हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।